हेलो बच्चों, मैथ्स क्लासेस में आपका स्वागत है। आप कर रहे हो एनसीईआरटी मैथमेटिक्स क्लास नाइन्थ का हम बात कर रहे हैं और आपका चैप्टर आज है linear equation in two variables. ठीक है, एक्सरसाइज चल रही है 4.1, सॉल्यूशन हम डायरेक्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन वन क्या कहता है कि the cost of a notebook, कि किसी भी नोटबुक की जो कॉस्ट है वो पेन की कॉस्ट से ट्वाइस है, डबल है। यानी नोटबुक है वो डबल रेट में आती है जितने में पेन आता है, कौन सा का भी रेट नहीं बताया हुआ। आपको एक लीनियर इक्वेशन बनानी है इन दो वेरिएबल को रिप्रेजेंट करके आपको स्टेटमेंट की हेल्प से। हमने क्या किया, मान लिया कि जो नोटबुक की कॉस्ट है वो एक्स रुपये है, एक्स रुपये मान लिया, तो पेन की क्या मान लिया कि पेन की वाई है, ठीक है, एक्स एक्स मान लिया कि नोटबुक है वो एक्स रुपये की आती है और पेन आता वाई रुपये का, हमें नहीं दिया हुआ कितने का क्या आता है। बट जो स्टेटमेंट कहती है कि कॉस्ट ऑफ नोटबुक है वो पेन की कॉस्ट से डबल है, यानी कि जो कॉस्ट ऑफ नोटबुक थी वो एक्स थी, वो किससे डबल है, वो पेन की कॉस्ट से डबल है। पेन की कॉस्ट थी हमने वाई मान ली थी, ठीक है, यानी x equal to two y है, x equal to two y है, एक्स टू वाई है के इक्वल है तो टू वाई को हम लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे तो एक्स माइनस टू वाई क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। यानी हमने एक लीनियर इक्वेशन बना दी स्टेटमेंट्स की हेल्प से। क्या आ गया आपकी equation, x minus two y equal to zero. Second question में आपने क्या बताना है कि एक लीनियर इक्वेशन को इस फॉर्म में लिखना है, A x plus b y plus c equal to zero की फॉर्म में लिखी हुई है आपके पास ये इक्वेशन और आपको इंडिकेट करना है, यानी फाइंड करनी है ए बी सी की वैल्यू क्या होगी। इस टाइप की कोई इक्वेशन दी हुई है आपके पास में, ठीक है। जैसे ये आपके छः पार्ट दिए हुए हैं, सात दिए हुए हैं। सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं, सिर्फ एक्स वाई और की वैल्यू, ए बी सी की वैल्यू आपने बतानी है। इक्वेशन है आपके पास ये वाली। हमने क्या करना है, इक्वेशन कब होती है, जब हम जीरो के इक्वेट प्रूव करते हैं, ठीक है। किसी भी वेरिएबल को ज़ीरो के इक्वल रखते हैं तो वो इक्वेशन मान होती है। अगर हम यहाँ पे ज़ीरो नहीं है तो इस वैल्यू को लेफ़्ट साइड में ले जाएंगे, यहाँ पे पॉजिटिव है तो वहाँ पे जाके वो नेगेटिव हो जाएगी और इसको ज़ीरो के इक्वेट बना देंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे हमें पता कर चल रहा है कि A x plus b y plus c की फॉर्म में है ये। ए एक्स का मतलब कि एक्स का जो कोफिशिएंट है वो टू है यहाँ पे, बी वाई का मतलब क्या है कि बी का कोफिशिएंट थ्री है और प्लस थ्री है तो प्लस की जगह पे यहाँ पे माइनस में आ जाएगी सी की वैल्यू और क्या आ गई nine point three five bar, ठीक है। ये सी की वैल्यू आ गई। यही आपको फाइंड आउट करना था इस इक्वेशन से कंपैरिजन करके कि ए बी सी की वैल्यू क्या होगी। आपने बता दिया ए की टू है, बी की थ्री है और सी की minus nine point three five bar है।
ऐसे आप सेकंड क्वेश्चन में भी बच्चे ऐसे ही करोगे, इक्वेशन दी होगी आपको और इसमें से ए बी सी की वैल्यू बताओगे। अब की बार जो कंपैरिजन किससे करना, सेम इस इक्वेशन से। एक्स का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पे वन है तो ए की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। बी का वाई का कोफिशिएंट है वो माइनस वन बाई फाइव यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा, तो बी की वैल्यू ये आ गई और सी की क्या आ गई, माइनस टेन आ गई, बता दिया आपने। थर्ड पार्ट में भी सेम ऐसे ही करोगे। Minus two x plus three y equal to six है, जीरो के इक्वेट कर लोगे यानी सिक्स को लेफ्ट साइड में ले जाओगे तो ये इक्वेशन बन जाएगी कुछ इस टाइप की, minus two x plus three y minus six equal to zero. A की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी, बी की थ्री आ जाएगी और सी की माइनस सिक्स आ जाएगी। इसको निकाल दोगे आप इजीली से। फोर्थ पार्ट में आप बिल्कुल ऐसा ही करोगे, फोर्थ में भी, ठीक है। थर्ड पार्ट तक आपने सोल्व कर दिया। फोर्थ पार्ट क्या है, three x plus two equal to zero है। अब की बार आपका वाई का कोफिशिएंट नहीं है कोई भी तो उसको ज़ीरो मान लेंगे। एक्स का कोफिशिएंट थ्री है तो ए की वैल्यू क्या आ गई, थ्री आ गई। बी का यानी वाई का तो कोई कोफिशिएंट नहीं है तो वाई की बी की क्या आ गई, ज़ीरो आ गई। बी का वाई का कोफिशिएंट क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। और सी क्या है, टू है तो सी की टू आ गई। सेम ऐसे ही आप यहाँ पे करोगे नेक्स्ट पार्ट में, y minus two equal to zero है तो x का तो कोफिशिएंट ज़ीरो है आपके पास यहाँ पे, तो x का तो कोफिशिएंट ज़ीरो है यानी कि ए की वैल्यू तो आप ज़ीरो, ए की वैल्यू तो ज़ीरो आ गई। Y का कोफिशिएंट वन है तो b की वैल्यू यहाँ से आपकी वन आ गई और c की वैल्यू आ गई माइनस टू, निकाल दी यहाँ से। तो सारे के सारे नंबर्स की आप यहाँ पे वैल्यू निकाल सकते हो। Five equal to two x दे रखा है, सबसे पहले तो two x minus five equal to equate कर लोगे इसको ज़ीरो के। अब की बार x का कोफिशिएंट टू है तो ए की वैल्यू ये आ गई, y का ज़ीरो है तो b की वैल्यू ज़ीरो आ गई और c की वैल्यू आ गई माइनस फाइव, निकाल सकते हो आराम से। तो ये थी आपकी एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन थी। सारे पार्ट्स की आप वैल्यू निकाल सकते हो यहाँ पे, अगर किसी की रहती है तो हम यहाँ पे सोल्व कर लेंगे। ये हमने सोल्व कर दी, x equal to three y है तो इसको लेफ्ट साइड में ले जाके इसको ज़ीरो के इक्वेट कर लेंगे। अब की बार आपकी जो a की वैल्यू है वो वन आ जाएगी, b की माइनस थ्री आ जाएगी और c का कोई कोफिशिएंट नहीं है तो c की ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। इसी टाइप से आप सोल्व कर सकते हो हर एक इक्वेशन को। I think हमने सारे सोल्व कर लिए हैं। अगर ये रहता भी है तो two x equal to five minus five y है तो इसको लेफ्ट साइड में ले जाएंगे और ज़ीरो के इक्वेट प्रूव कर लेंगे। तो ए की वैल्यू टू आ गई, बी की फाइव आ गई और सी की क्या आ गई, ज़ीरो आ गई, सी का कोफिशिएंट था ही नहीं। नेक्स्ट पार्ट में करेंगे हम एक्सरसाइज फोर पॉइंट टू को।